नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Radha dangi. मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों, आपने सुना ही होगा कि जो मशहूर संगीतकार है बप्पी लहरी, उनका obstructivesleepapnea से निधन हो गया। तो आज उसी डिसीज के बारे में हम जानेंगे कि आखिर ये होता क्या है, आखिर उसके कारण कौन कौन से हैं और obstructivesleepapnea में आपको कौन कौन से लक्षण दिखाई देंगे, और साथ में हम वो भी जानेंगे कि आप उसका डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं, यानी कि उसमें कौन कौन से टेस्ट करवाए जाते हैं। इस वीडियो के दूसरे पार्ट में हम जानेंगे कि आखिर obstructivesleepapnea अगर हो चुका है आपको तो आपको कौन कौन सी बातें ध्यान में रखनी चाहिए, उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन कौन कौन सी है और उसमें आपको कौन सी चीजें करनी चाहिए जिससे आपका जल्द से जल्द obstructivesleepapnea ठीक हो सके। तो अंत तक मेरे साथ जरूर बने रहिएगा। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और पास वाला बेल बटन जरूर दबा दें ताकि आपको ऐसी ही और जानकारियां मिलती रहें। तो चलिए जानते हैं obstructivesleepapnea के बारे में। तो sleepapnea में क्या होता है कि व्यक्ति को सोते वक्त थोड़ी देर के लिए सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है और व्यक्ति एकदम से उठ जाता है, यानी कि सांस लेने में अगर उसको दिक्कत होती है तो उसकी आंख खुल जाती है। और कई व्यक्तियों को तो पता भी नहीं चलता कि उनकी जो सांसें हैं वो अटक गई थी और वे तुरंत ही जोर जोर से सांसें लेने लगते हैं और घबराहट में उठ जाते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता लगता कि उनकी सांस अटक गई थी इसलिए वो उठ गए हैं। तो इस तरह से sleepapnea होता है। और ये जो सांसें हैं वो थर्टी मिनट तक भी अटक सकती है, एक घंटे में कई बार भी अटक सकती है। इसका कोई कुछ कह नहीं सकते कि ये कितनी बार अटकेगी, तो पूरी रात में ये कभी भी अटक सकती है। दूसरा देखें तो sleepapnea का समय पर इलाज करवाना बहुत ही जरूरी होता है। अगर इसका समय पर पता ना चले तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है और कई समस्याएं भी ये पैदा कर सकता है, जैसे कि आपको पूरे दिन थकान महसूस होना और साथ में आपको डाइजेशन आपका सही से नहीं रहता है, आपकी जो एकाग्रता है यानी कि आप एक जगह पे माइंड को कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह से आपको कई और सारी ऐसी समस्याएं देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट देखें तो sleepapnea के मेनली दो प्रकार हैं, यानी कि दो टाइप्स है। और ऐसे देखें तो थ्री टाइप्स है। सबसे पहला टाइप है सेंट्रल sleepapnea, दूसरा टाइप है obstructivesleepapnea और तीसरा टाइप है मिक्स्ड sleepapnea. सबसे पहला है सेंट्रल sleepapnea. तो सेंट्रल sleepapnea में क्या होता है कि इसमें आपका जो दिमाग है वो आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको सिग्नल ही नहीं भेजता है कि आपको सांसें लेनी है। तो आपके जो रेस्पिरेटरी मसल्स है वो सांसें लेने की कोशिश ही नहीं करते।
तो इस तरह से होता है। दूसरा देखें तो obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea में क्या होगा कि आपका आपका जो दिमाग है वो तो सिग्नल भेज रहा है सांसें लेने के लिए, लेकिन रेस्पिरेटरी सिस्टम में कुछ खराबी होने की वजह से वो सांसें नहीं ले पा रहा है। और mixed sleep apnea, mixed sleep apnea में ये दोनों sleepapnea देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है सेंट्रल sleepapnea और और ये obstructivesleepapnea, दोनों साथ में देखने को मिलते हैं। तो दोनों के जो लक्षण है वो भी साथ में दिखाई देंगे उसमें। अब हम ये जान लेते हैं कि आखिर ये जो sleepapnea है उसके कारण कौन कौन से होते हैं, क्यों होता है obstructivesleepapnea. तो सबसे पहला कारण हो सकता है कि अगर आपकी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके आसपास आपका बहुत ही ज्यादा फैट जमा हो गया है। अक्सर ये मोटे लोगों में होता है। अगर आपकी जो सांस नली है और या फिर लैरिंग्स है उसके आसपास अगर फैट जमा हो जाता है तो क्या होता है, आपको सांस लेने की ज्यादा जगह नहीं मिल पाती है और वो सिकुड़ जाती है। तो आप अक्सर ये चीजें मोटे लोगों में देखी जाती है, जो भी ओबेसिटी से सफर कर रहे होते हैं उनमें देखी जाती है। दूसरा देखें तो अगर आपको अस्थमा है, आपको सी ओ पी डी है यानी कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, या फिर आपको लंग फाइब्रोसिस की दिक्कत है, तो इन सभी चीजों में आपको sleepapnea हो सकता है। नेक्स्ट देखें तो आपको अक्सर प्रेगनेंसी के दौरान भी sleepapnea हो सकता है। दूसरा देखें तो आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की दिक्कत है या फिर आपको पी सी ओ डी की दिक्कत है तो उसमें भी ये हो सकता है, या फिर आपको स्ट्रोक आता है तो उसमें भी हो सकता है, या फिर आप हार्ट फेलियर या फिर किडनी फेलियर आपका हुआ है तो उसमें भी आपको sleepapnea हो सकता है। नेक्स्ट देखें तो आखिर sleepapnea में आपको कौन कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। तो sleepapnea में सबसे पहले obstructivesleepapnea का मेन लक्षण जो है वो है तेज से खराटे लेना। बहुत ज्यादा व्यक्ति बहुत ही जोर से खराटे लेता है और व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होगी, उसको जोर जोर से ब्रीदिंग करना पड़ेगा और डीप ब्रीदिंग करना पड़ेगा। दूसरा देखें तो उसको पूरे दिन थका थका महसूस होगा, साथ में आंखों में दर्द होगा और साथ में देखें तो सिर में दर्द होगा। तो इस तरह के लक्षण उसे देखने को मिलेंगे। कभी कभी अगर सांसें सही तरह नहीं आती है तो उन्हें तुरंत ही नींद खुल जाती है, तो उन्हें इंसोम्निया की दिक्कत बहुत होती है, यानी कि नींद सही से नहीं आना या फिर सिर में दर्द होना नींद ना पूरी होने की वजह से, और नींद ना पूरी होने की वजह से उन्हें पूरे दिन चिड़चिड़ापन महसूस होता रहता है। तो ये सारे लक्षण आपको obstructivesleepapnea में दिख सकते हैं।
अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि आपको आपका जो diagnosis है वो कैसे करते हैं, यानी कि अगर आपको obstructive sleep apnea है तो कौन कौन से ऐसे टेस्ट करवाए जाते हैं। तो सबसे पहला sleepapnea के लिए टेस्ट है नॉक्टर्नल पॉलीसोम्नोग्राफी। तो इसमें क्या होता है, आपको एक पूरी रात हॉस्पिटल में निकालनी होती है। तो आपको हॉस्पिटल में जो भी आपका सोने का वक्त होता है, यानी कि आप कभी भी रात को नौ बजे सोते हैं, दस बजे सोते हैं, तो उससे आपको दो घंटे पहले बुला लिया जाता है और उसके बाद आप आपके टाइम से सोते हैं, यानी कि आप नौ बजे सो रहे हैं या फिर दस बजे सो रहे हैं। तो सोने से पहले आपके जो भी आपका जो सिर है, आपके जो कान है, आपका आपकी जो आपके सीने में जो सारी लीड्स है वो लगा दी जाती है। और ये जो लीड्स जो होते हैं वो कंप्यूटर के साथ जुड़े होते हैं, यानी कि मॉनिटर के साथ, और उसमें कई बातें मॉनिटर की जाती है, जैसे कि आप पूरी रात कैसे सो रहे हैं, आपके पूरी रात में ऑक्सीजन की कमी तो नहीं हो रही है, या फिर आपका जो ब्रेन है वो सही से एक्टिविटी कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये सारी चीजें हैं वो जानने के लिए आपको पूरी रात ऑब्जर्व किया जाता है। और उसके बाद उसके साथ एक आपको पूरी रात आपके साथ एक टेक्नीशियन बिठा दिया जाता है, वो आपको ऑब्जर्व करता है कि आपको सांस लेने में दिक्कत तो नहीं हुई, आपकी आपकी पूरी नींद तो नहीं खुल गई आपकी। तो इस तरह से वो ऑब्जर्व करता है। और उसके बाद सुबह में आप जैसे उठते हैं वैसे वो सारी जो चीज़ें लगाई थी आपके लीड्स जो भी है वो निकाल दी जाती है। और उसके बाद आपका जो ग्राफ है, एक ग्राफ रेडी होता है पूरी बॉडी का, और उसके हिसाब से पता लगा सकते हैं। तो आपके जो स्लीप स्टडी में क्या जाना जाता है, तो आपकी जो स्लीप स्टडी है उसमें जानते हैं कि कितनी बार आपको आ, सांस लेने में दिक्कत हुई है या फिर कितनी बार आप खर्राटे ले रहे हैं। दूसरा देखें तो आप कितनी बार आपकी जो आपके जो पाँव है वो कैसे हिल रहे हैं वो भी ऑब्जर्व किया जाता है। नेक्स्ट देखें तो आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है और उससे आपकी नींद कितनी बार खुल रही है। और साथ में वो भी जाना जाता है कि आपकी ब्रेन की एक्टिविटी कैसी है, आपको कोई सपना तो नहीं आया और उससे आपको घबराहट तो नहीं महसूस हुई है, वो भी आपके जो ग्राफ है उसमें पता चलता है। कई बार डॉक्टर्स जो है वो आपको घर पर ही पोर्टेबल मॉनिटरिंग डिवाइसेस देते हैं ताकि आप घर पर ही स्लीप स्टडी कर सको। तो इस तरह से उसमें आपको पता लगा सकता है कि आपकी हार्ट की एक्टिविटी कैसी है, आपकी आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी तो नहीं है, ऐसी बहुत सारी चीजें भी पता चलती है। दूसरे टेस्ट देखें तो टेस्ट है ई ई जी। ई ई जी का मतलब है इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम। इसमें क्या होता है कि आपकी जो ब्रेन एक्टिविटी है उसको जाना जाता है, उसका पूरा ग्राफ रेडी करा जा, करते हैं और उसमें पता चलता है कि आपकी स्लीप है वो कैसी है।
दूसरा देखें तो ई ओ जी यानी कि इलेक्ट्रोऑक्यूलोग्राम, उसमें आपकी आईज की एक्टिविटी कैसी है वो जानते हैं। दूसरा देखें तो ई सी जी, ई सी जी में इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है, उसमें आपकी हार्ट की एक्टिविटी पता चलती है। और अंत में मैं आपको बता दूं तो इलेक्ट्रोमायोग्राम भी होता है, उसमें आपकी मसल्स की एक्टिविटी जानी जाती है कि आपके मसल्स ज़्यादा ट्विच तो नहीं कर रहे हैं, कैसे आप पाँव हिला रहे हैं वो सब, मुंह के मसल्स जो है वो कैसे हैं आपके, वो सब जाना जाता है। और एक स्नोर मॉनिटरिंग भी आता है, यानी कि उसमें आप कितनी बार खर्राटे ले रहे हैं वो भी जान सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। दूसरे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इसके लिए आपको कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी चाहिए, कौन कौन सी आप कौन कौन सी चीजें कर सकते हैं जिससे आप sleepapnea को प्रिवेंट कर सकें, और आपको कौन कौन सी बातें ध्यान में रखनी है ताकि आप sleepapnea से जल्द से जल्द ठीक हो सकें। तो उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दें, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास वाला बेल बटन जरूर दबा दें ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूं तो तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।